Post office में अब तक आप ऑनलाइन आर डी और टी डी अकाउंट को ओपन कर सकते थे, अब आप nsc अकाउंट को भी ऑनलाइन ओपन कर सकते हैं। साथ ही यदि आपका पहले से nsc अकाउंट है तो आप उसको ऑनलाइन भी क्लोज कर सकते हैं। नमस्कार, आप देख रहे हैं Postal Dost. अभी आपको ये सुविधा केवल नेटbanking के अंदर मिलेगी, मोबाइल बैंकिंग के अंदर अभी ये सुविधा आपको नहीं मिल पाएगी। जब भी ये ऑप्शन मोबाइल बैंकिंग के अंदर अवेलेबल होगा तो उसकी अलग से हम जानकारी आपको दे देंगे। तो nsc अकाउंट को ओपन करने और क्लोज करने के लिए आपको जनरल सर्विसेज पर क्लिक करना होगा। जनरल सर्विसेज के अंदर आप nsc अकाउंट को क्लोज करना, nsc अकाउंट को ओपन करना, पी पी एफ अकाउंट ओपन करना, आर डी टी डी का अकाउंट ओपन की कर सकते हैं। सर्विस रिक्वेस्ट के अंदर आपको न्यू रिक्वेस्ट के ऊपर क्लिक करना है और फिर ओके करना है। यदि आपके पास में nsc पासबुक के रूप में है, यानी आपका nsc अकाउंट एक जुलाई दो हज़ार सोलह के बाद खुला हुआ है, तो आप इसको ऑनलाइन बंद कर सकते हैं। नए nsc अकाउंट को ओपन करने के लिए आपको N S C account open A N S C account पर क्लिक करना होगा। nsc स्कीम के बारे में एक डिटेल वीडियो आपको हमारे चैनल पर मिल जाएगा और उसका लिंक मैं वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको डिपॉजिट अमाउंट लिखना है जितने की nsc आप लेना चाहते हैं। यदि आपने अपने बचत खाते में नॉमिनेशन करवा रखा है तभी ही आप nsc online open कर पाएंगे, अदरवाइज यहाँ पर आपका ट्रांजैक्शन फेल हो जाएगा। तो सबसे पहले आपको post office के बचत खाते के अंदर नॉमिनेशन करवाना होगा। यदि आप ऑनलाइन अकाउंट खोलेंगे तो नॉमिनी वही रहेगा जो कि आपकी post office के अकाउंट के अंदर करवा रखा है। यदि आप अलग नॉमिनी करवाना चाहते हैं तो फिर आपको post office ही जाना होगा। यहाँ पर पाँच साल के बाद में आपका पैसा ब्याज सहित आपको वापस जमा कर दिया जाएगा। इस nsc को आप आगे नहीं बढ़ा सकते हैं। रिमार्क के अंदर आप कुछ भी लिख सकते हैं। उसके बाद में I agree पर टिक करना है और सबमिट ऑनलाइन पर आपको क्लिक करना है। इसके आगे वाले पेज पर आपको एक कंफर्मेशन पेज मिलता है। यहाँ पर आपको अमाउंट और अन्य जानकारी वेरीफाई कर लेनी है। उसके बाद रिमार्क में आप कुछ भी लिख सकते हैं और फिर आपको ट्रांजैक्शन पासवर्ड यहाँ पर एंटर करने होंगे। आगे बढ़ने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, जिससे कि post office से जुड़ी आपको सभी जानकारी समय पर मिल सके। ट्रांजैक्शन पासवर्ड डालने के बाद में आपको सबमिट पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपका हाथों हाथ अकाउंट ओपन हो जाता है और यहाँ पे रेफरेंस नंबर और nsc का अकाउंट नंबर आपको मिल जाता है। इस nsc अकाउंट नंबर की आपको पासबुक लेने की आवश्यकता नहीं है। आप चाहें तो इसकी पी डी एफ के अंदर रिसिप्ट डाउनलोड कर सकते हैं, जो कि आपके इनकम टैक्स के अंदर काम आएगी। इस ऑनलाइन खुले अकाउंट को आप ऑनलाइन भी बंद करवा सकते हैं और ऑफलाइन भी आपको ये सुविधा मिल जाएगी, लेकिन इसके लिए आपको post office से पासबुक इश्यू करवानी होगी। nsc को आप पाँच साल से पहले क्लोज नहीं करवा सकते हैं। तो इस प्रकार से बहुत ही ईजी और बहुत ही कम समय के अंदर आप nsc अकाउंट को ओपन कर सकते हैं। ऑनलाइन टी डी और आर डी अकाउंट ओपन करने के वीडियो हमारे चैनल पर पहले से हैं और आप यहां पर क्लिक करके उन वीडियो को भी देख सकते हैं। ये जो आप अकाउंट ओपन करेंगे वह चौबीस घंटे के बाद में आपको अपने अकाउंट सेक्शन के अंदर दिखने लग जाएगा। Thanks for watching. नमस्कार।